खुद के बारे में विचार करना और खुद को देखना, खुद का अवलोकन करना। खुद को देखने में, खुद का अवलोकन करने में और खुद के बारे में विचार करने में क्या अंतर है? खुद पे ध्यान देने में और खुद के बारे में विचार करने में, सोचने में क्या अंतर है? आपको यह सवाल समझ आया? हम्म? क्या आपके पास इसका जवाब है? खुद के बारे में सोचना या खुद पर ध्यान देना, खुद का अवलोकन करना, इसमें क्या अंतर है? प्रश्नकर्ता के अनुसार यह दोनों चीज़ें अलग-अलग है, है ना? विचार यानी कि सोचना और ध्यान देना, देखना या अवलोकन करना। हम में से हर कोई खुद के बारे में सोचता है कि क्या मैं कामयाब हो पाऊंगा, क्या मैं यह बन पाऊंगा, मेरी समस्याओं के बारे में मैं सोचता हूँ। हम सब खुद के बारे में सोचते हैं। हमें अच्छा घर चाहिए, बेहतर कपड़े चाहिए, खाना चाहिए, हमें और कामयाब जीवन चाहिए, और हम इन विषयों पर निरंतर विचार करते रहते हैं जो हमारे खुद के बारे में हैं। एक सन्यासी भी खुद के बारे में सोचता है, विचार करता है। उसे भी भगवान चाहिए, उसे भी मोक्ष इत्यादि चाहिए। तो हमें पता है कि हम खुद के बारे में सोचते हैं, विचार करते हैं। विचार करके हम एक तो खुद को बढ़ाते हैं, हमारे अहम को बढ़ाते हैं, खुद के ईगो की पूर्ति करते हैं। मैं ऐसा बनना चाहता हूँ, मैं ये करना चाहता हूँ, वो करना चाहता हूँ, मुझे पता है कि मैं भी भगवान का ही रूप हूँ। जितना हम खुद के बारे में विचार करते रहते हैं, उतना हमारा अहम, हमारा ईगो बढ़ता है और हम सब इसी में फंसे हैं। इस तरह की हमारी इच्छाएं, हमारे सपने, हमारे स्वार्थ, जैसे कि मुझे प्यार चाहिए, मुझे बाकी लोगों से बुद्धिमान होना है, मुझे पैसा चाहिए, पद चाहिए इत्यादि।
तो ये तो हो गया खुद के बारे में विचार करना, जिसमें हमारे मैं को ताकत मिलती है, ईगो को बढ़ावा मिलता है। ठीक है, अब खुद पर ध्यान देना या खुद को देखना क्या होता है? क्या आप मेरे साथ साथ हैं? क्या आप इसे समझ पा रहे हैं? विचार करना और ध्यान देना, क्या यह सवाल साफ है? सबसे पहले, क्या हम बिना शब्दों के, बिना नाम के देखने में सक्षम हैं? बिना शब्दों के ध्यान देना, क्या हम पहाड़ को देख सकते हैं बिना उसे पहाड़ कहे? डूबते सूरज का जो नज़ारा होता है, जो शाम होती है, क्या हम उस नज़ारे को बिना शब्दों के, बिना उसे कोई नाम दिए देख सकते हैं? बिना यह सोचे कि यह सुंदर है या यह बोरिंग है, बिना किसी शब्द के पहाड़ या डूबते सूरज का नज़ारा क्या हम देख सकते हैं? क्या यह संभव है? क्या आपको मेरा सवाल समझ आ रहा है? क्या हुआ? क्या आपको लकवा मार गया? हम्म? इसे समझने के लिए यह समझना महत्वपूर्ण है कि क्यों हमारा दिमाग शब्दों के जाल में जकड़ा है। क्या हम हमारे पत्नी या बच्चों को या हमारे पड़ोसी को, हमारे गुरु को या हमारे धर्मों को शब्दों के जाल में फंसे बिना, शब्दों के नेटवर्क में फंसे बिना क्या इसे देख सकते हैं? शब्द या नाम के बाधा के बिना और कोई प्रतिक्रिया के बिना जो चीज़ वास्तविक है, क्या हम उसे वैसे ही देख सकते हैं? क्या आपने कभी ऐसा किया है? कभी कोशिश की है? क्या आप अपने पत्नी को या पति को अब तक जैसे आप उसे जानते समझते आए हो, उसके बारे में जो भी अतीत की यादें आपको पता है, उन सब बातों को भुलाकर क्या उसे देख सकते हो?
जब आप किसी को हिंदू कह देते हो या मुसलमान कह देते हो तो वह सब खत्म हो जाता है, बराबर। आपने उसे नाम देकर एक श्रेणी में डाल दिया है, हिंदू या मुसलमान के पिंजरे में कैद कर दिया है और बस मामला यही खत्म कर दिया है। ज़रा देखिए कि हमारे दिमाग को क्या हो गया है। हमारा मस्तिष्क शब्दों में ही उलझा है। शब्दों का मतलब उसकी गहराई से वह दूर हो गया है। वह शब्द को ही पकड़ के बैठा है, उसके अर्थ तक नहीं पहुंच पा रहा। उस शब्द का मतलब, उसकी गहराई, उसका अर्थ नहीं समझ पा रहा। हमारा दिमाग केवल शब्दों पर चल रहा है। मस्तिष्क का शब्दों के जाल में फंसना समस्या है, जिसे बहुत ध्यान से देखने की ज़रूरत है। देखना मतलब ध्यान देना, अवलोकन करना। आज सवेरे एक बड़ा गुब्बारा हवा में उड़ा, लोग उसमें बैठे थे। जब वह बड़ा गुब्बारा हवा में लोगों को लेकर उड़ा तो जो लोग नीचे खड़े थे वो उसे देख रहे थे, तो उनके मन में उस गुब्बारे में बैठने की इच्छा हो रही थी शायद। और कुछ लोग सोच रहे थे कि यह कितना डरावना है, कितना डेंजर है। और कुछ लोग सोच रहे थे कि शायद हमें भी उस गुब्बारे में बैठने का मौका मिलता, इत्यादि। तो हम जल्दी ही प्रतिक्रिया करते हैं, किसी भी चीज़ को जल्दी नाम दे देते हैं, उसे देखते ही नहीं। अभी आप सब यहाँ बैठकर मुझे देख रहे हैं और आपने मुझे एक श्रेणी में डाला है। आपके मस्तिष्क ने बोलने वाले की एक छवि बना के रखी है, शायद गुरु की या फिलोसोफर की या किसी मूर्ख व्यक्ति की इत्यादि। तो आप मुझे पहली बार भी देखते हो तो मुझे नहीं देखते हो, उस छवि को ही आप देखते हो जो पहले से आपके मस्तिष्क ने मेरे बारे में बना रखी है। क्या आप इसे समझ पा रहे हो?
क्या आपने कभी यह करके देखा है? कभी इन चीज़ों पर ध्यान दिया है? इन्हें देखने की कोशिश की है? मस्तिष्क का हमेशा ताज़ा और नया बने रहना, जिसमें केवल शब्दों का जाल ना हो। जब भी वह देखे, जब भी वह दुनिया को देखे, तब ऐसा हो कि कि वह पहली बार इस दुनिया को देख रहा हो। खुद को इस तरह से देखना कि दिमाग में आने वाला एक भी विचार छूटने ना पाए। देखने वाला और विचार एक साथ नहीं आ सकते। देखने वाले की मौजूदगी के बिना हर विचार पर ध्यान होना। क्या आप इसे समझ पा रहे हैं? आपका पूरा ध्यान उस विचार को देना है, उसे ऊपर से देखने की कोशिश किए बिना विचार के साथ ही प्रवाह करते हुए, विचार के साथ एक होते हुए, और फिर दूसरा विचार आते ही उसमें भी बने रहना। अगर आप उस विचार को देखने की कोशिश करोगे तो उससे अलग हो जाओगे। आपको विचार में समाकर ही हर विचार को देखना होगा। पता नहीं कि आप इसे समझ भी पा रहे हो या नहीं। आशा है आप में से कुछ लोग इसे समझ पाए। आपको अपना पूरा ध्यान उस विचार को देना है, उसे ऊपर से देखने की कोशिश नहीं करना है। विचार के भीतर ही प्रवाह करना है और एक विचार जाते ही दूसरा विचार आता है और फिर दूसरा विचार आते ही उसमें भी बने रहना है। ऐसे देखने में अहम में बढ़ावा नहीं होता जो विचारों में होता है। तो विचारों से तो ध्यान देने तक कैसे पहुंचे? क्या आपके मन में यह सवाल नहीं आया? हाँ में हाँ मत मिलाइए सर, खुद से पूछिए, क्या यह सवाल सही है? हम्म।
यह बिल्कुल साफ है कि यह सवाल ही गलत है, क्योंकि अगर आप इस स्थिति से उस स्थिति में आते हो तो इसमें कोई फर्क नहीं, दोनों एक ही तो है। अगर मैं कहता हूँ कि मैं स्वार्थी हूँ और मुझे स्वार्थी नहीं होना चाहिए, तो इसमें आपका चाहना फिर से आ गया, आपकी प्रतिक्रिया आ गई, है ना? आपको निस्वार्थी होना है क्योंकि आप स्वार्थी हैं, तो इसमें आपकी इच्छा आ गई, इसमें आपका मैं आ गया जिसे और कुछ होना है, तो यह फिर से वही बात हो गई, बराबर? तो फिर सवाल ही इसका जवाब है। जवाब सवाल के बाहर कहीं नहीं है, उत्तर प्रश्न में ही है। देखने में समय नहीं होता, ध्यान देने में समय नहीं होता, और विचारों को ऊपर से देखने में, विचार करने में समय होता है।